Hello friends, welcome to the channel Preet's Garden. Friends, आज मैं आपको अपने Garden में लगे हुए ऑरेंज फ्लावर वाले tecoma plant के बारे में बताऊंगी कि कैसे आप इस प्लांट को ग्रो कर सकते हैं और कैसे इस प्लांट की care करनी चाहिए ताकि इससे हमें मैक्सिमम फ्लावरिंग मिल सके। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको बताना चाहूँगी कि जो ये orange tecoma plant होता है ये एक Permanentplant होता है और एक बार आप इसको अपने Garden में ऐड कर लेते हैं तो ये हमेशा आपके Garden में बना रहता है और हमेशा ऐसे ही साल भर ये ब्लूमिंग करता रहता है फ्रेंड्स। और उसके अलावा इसके जो फ्लावर्स होते हैं, एक स्टिक निकलती है इसमें से बर्ड्स की और उसमें बंचेस में फ्लावर्स होते हैं तो बहुत खूबसूरत लगते हैं जब ये फ्लावर्स खिलते हैं तो। और आपको बस करना क्या है फ्रेंड्स, आपको इससे लगातार फ्लावरिंग लेने के लिए जब इसके फ्लावर्स स्पेंट होकर झड़ जाते हैं तो जो ये स्टॉक निकलती है बर्ड्स वाली, आपको इसको कट कर देना है, हल्का हल्का सा प्लांट को ऊपर से सॉफ्ट प्रून कर देना है तो आपके प्लांट पर रेगुलर फ्लावरिंग होती रहेगी और आप इसकी फ्लावरिंग एंजॉय करते रहेंगे साल भर। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको बताना चाहूँगी कि इसको ग्रो करने के लिए आप इसको कटिंग से इजीली प्रोपोगेट कर सकते हैं, बहुत आसानी से इसकी कटिंग लग जाती है। मैंने तो ये प्लांट परचेज़ किया था गली में, जैसे प्लांट सेल करने वाले जो आते हैं, मैंने उनसे लिया था थर्टी रुपीज़ में और अभी देखिए कितना बुशी प्लांट हो गया है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसकी care के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके लिए पोट सिलेक्शन और सॉइल मीडिया के बारे में। तो पोट सिलेक्शन के बारे में बताना चाहूँगी फ्रेंड्स कि आपको इस प्लांट को मिनिमम 12 इंच का पोट ज़रूर देना है, क्योंकि ये प्लांट जो होता है बहुत फास्ट ग्रोइंग प्लांट होता है, बहुत जल्दी ग्रोथ करता है। तो अगर आप इसको छोटे गमले में लगाएंगे तो वो बहुत जल्दी इस प्लांट के लिए छोटा पड़ने लगेगा। तो अच्छा होगा आप इसके लिए स्टार्टिंग में 12 इंच का गमला ज़रूर लें। आप उससे बड़ा गमला भी ले सकते हैं, लेकिन मिनिमम आपको 12 इंच का पोट इसके लिए ज़रूर लेना चाहिए। और उसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं सॉइल मीडिया की। तो सॉइल मीडिया तो हर प्लांट को वेल ड्रेन्ड ही पसंद होती है फ्रेंड्स, चाहे वो कोई मॉइस्चर लविंग प्लांट हो या फिर कैसा भी प्लांट हो, सबको वेल ड्रेन्ड सॉइल ही पसंद होती है। तो इस प्लांट के लिए भी आपको वेल ड्रेन्ड सॉइल ही बनानी है जिसमें पानी ना रुके। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स इसकी वाटरिंग के बारे में। तो वाटरिंग आपको इस प्लांट की रेगुलर करनी पड़ेगी फ्रेंड्स, क्योंकि ये बहुत जल्दी पानी को सोक कर जाता है और आपको रेगुलर इसकी वाटरिंग करनी पड़ेगी। डेली आपको पानी डालना पड़ेगा इस प्लांट में।
और दूसरा होता है क्या फ्रेंड्स, जो वाटरिंग होती है वो आपके पोट पर भी डिपेंड करती है कि आपने पोट कौन सा यूज़ किया। अगर आपने प्लास्टिक का पोट लिया है तो उसमें जल्दी से पानी नहीं सूखता है, तो उसमें आप एक दिन छोड़ के एक दिन वाटरिंग कर सकते हैं। बट अगर आपने इसको मिट्टी या सीमेंट के गमले में लगाया है तो आपको इसको डेली वाटरिंग करनी पड़ेगी, तभी आपका प्लांट बहुत अच्छे से चल पाएगा। उसके बाद बात कर लेते हैं फ्रेंड्स सनलाइट के बारे में। ये प्लांट फ्रेंड्स फुल सनलाइट का प्लांट है, इसको धूप बहुत ज़्यादा पसंद होती है। तो आप इसे अपने Garden में ऐसी जगह पर रखिए जहाँ पर इसको ज़्यादा से ज़्यादा धूप मिल सके। कोई प्रॉब्लम नहीं होती है इसको, अगर थोड़ी सी ज़्यादा सनलाइट भी मिल जाएगी तो कुछ नहीं होता फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है ये प्लांट। तो आप इसको फुल सनलाइट वाले प्लेस पर रख दीजिए। उसके बाद फ्रेंड्स बात कर लेते हैं इसको दिए जाने वाले फर्टिलाइज़र के बारे में। तो जैसा कि हम जानते हैं फ्रेंड्स, जब हम किसी प्लांट को ज़मीन में लगाते हैं तो वो कहीं ना कहीं से अपने आप न्यूट्रिशन ले लेता है। बट जब हम किसी प्लांट को गमले में लगाते हैं फ्रेंड्स, चाहे वो कितना भी हार्डी प्लांट हो, Permanent Plant हो या फिर सीजनल प्लांट हो, उसमें हमें रेगुलर फर्टिलाइज़र डालना पड़ता है ताकि उसको न्यूट्रिएंट्स रेगुलर मिलते रहें। तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको हर 15 डेज़ में इसमें फ्लावर सॉरी फर्टिलाइज़र ऐड करना पड़ेगा। और फर्टिलाइज़र के लिए फ्रेंड्स आप इसमें कंपोस्ट यूज़ कर सकते हैं, बनाना पिल फर्टिलाइज़र यूज़ कर सकते हैं और उसके अलावा आप सी वीड का लिक्विड फर्टिलाइज़र यूज़ कर सकते हैं। आप हर 15 डेज़ में इसको फर्टिलाइज़र दीजिए, बट चेंज कर कर के दे दीजिए। जैसे मान लीजिए एक बार आपने कंपोस्ट ही दे दी, एक बार आपने सी वीड का लिक्विड फर्टिलाइज़र दे दिया और उसके अलावा एक बार आपने बनाना पिल फर्टिलाइज़र दे दिया, तो उससे होगा क्या, उसके ऐसे आपके प्लांट को रेगुलर फर्टिलाइज़र मिलेगा, सारे न्यूट्रिशन उसको मिलते रहेंगे, एनपीके जो भी चाहिए और उसके अलावा जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स चाहिए होंगे वो भी सी वीड से उसको मिलते रहेंगे। तो प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ भी करेगा और बहुत अच्छे से फ्लावरिंग भी करेगा। और अगर हम बात करें लिक्विड फर्टिलाइज़र के अलावा जो हम सॉलिड फॉर्म में फर्टिलाइज़र देते हैं तो उसके लिए आप वर्मी कंपोस्ट का यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। आप हर महीने प्लांट की अच्छे से गुड़ाई करके उसमें दो से तीन चम्मच वर्मी कंपोस्ट डाल दीजिए तो आपका प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ करेगा और उस पर बहुत हैवी फ्लावरिंग होगी। फर्टिलाइज़र के बाद बात कर लेते हैं फ्रेंड्स इस पर होने वाले पेस्ट अटैक के बारे में। तो आपको बताना चाहूँगी कि ये जो प्लांट होता है फ्रेंड्स, ये पेस्ट के बहुत ज़्यादा प्रोन होता है और पेस्ट अटैक बहुत ज़्यादा होता है इसमें। और जब से मैंने इस प्लांट को ग्रो किया है फ्रेंड्स, मैंने इस पर और किसी कीड़े का अटैक नहीं देखा, बट इस पर ब्लैक एफिड्स जो काले काले छोटे छोटे कीड़े होते हैं उनका अटैक बहुत ज़्यादा होता है। जब तक आपके प्लांट पर कोई बर्ड नहीं आएंगी आपके प्लांट पर कोई पेस्ट का अटैक नहीं देखने को मिलेगा, बट जैसे ही उससे फ्लावर्स वाली स्टोक निकलेगी और आप अपने प्लांट के जो फ्लावर वाले स्टोक को ध्यान से देखेंगे तो आप देखेंगे उसमें ब्लैक ब्लैक कलर के छोटे से कीड़े लगे मिलेंगे आपको, जो इन फ्लावर्स को खिलने नहीं देते हैं। खिलने से पहले ही ये गिर जाती हैं और आपका प्लांट बिल्कुल भी फ्लावरिंग नहीं कर पाता है। तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको अपने प्लांट पर रेगुलर pesticide का यूज़ करना पड़ेगा। और pesticide के लिए फ्रेंड्स आपको कोई केमिकल pesticide लेने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपली रेगुलर घर पर हर 15 डेज़ में नीम ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपके पास नीम ऑयल नहीं है तो उसकी जगह पर आप हरी मिर्च और लहसुन से जो हम pesticide रेडी करते हैं ऑर्गेनिक घर पर ही, आप उसका स्प्रे कर सकते हैं। ब्लैक एफिड्स पर बहुत ज़्यादा अच्छा असर रहता है उसका। और मुझे तो ब्लैक एफिड्स के लिए जो हरी मिर्च और लहसुन वाला pesticide है वही सबसे बेस्ट लगता है। और उसके लिए फ्रेंड्स मैंने एक अलग से डिटेल वीडियो भी बनाया था, अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं। और उस pesticide का फ्रेंड्स एक बेनिफिट ये भी होता है कि वो सिर्फ ब्लैक एफिड्स पर ही नहीं, वो हर तरह के पेस्ट अटैक पर काम करता है, चाहे वो मिलीबग्स हो, थ्रिप्स हो या फिर किसी भी तरह का कीड़ा लगा हो आपके प्लांट में, सब पर बहुत अच्छे से असर करता है और आपके प्लांट को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाता है। और आप उसको घर में इजीली बना सकते हैं और ज़्यादा आपको उसके लिए पैसे वगैरह भी खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह के जो homemade pesticide, homemade fertiliser use करके आप अपने घर पर ही gardening कर सकते हैं। कोई ज़रूरत नहीं है कि आपको बाज़ार से gardening करने के लिए बाज़ार से महंगे महंगे फर्टिलाइज़र या pesticide लाने की, आप घर पर उनको इजीली बना सकते हैं। तो जैसा कि कुछ लोगों को लगता है फ्रेंड्स कि जो gardening का शौक़ होता है वो बहुत एक्सपेंसिव होता है और बहुत टाइम कंज्यूमिंग होता है, तो ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड्स। मैं आपको बताना चाहूँगी कि जो gardening का शौक़ होता है, ज़रूरी नहीं कि आप डेलिकेट प्लांट ही लगाएं। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप इस तरह के प्लांट ले सकते हैं जो Permanent Plant है, जो साल भर फ्लावरिंग करते रहते हैं और एक बार आप अपने Garden में लगा लेते हैं तो हमेशा आपके Garden में यूं ही बने रहते हैं और फ्लावरिंग करते रहते हैं। तो आपको बार-बार प्लांट परचेज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप कटिंग से ही आगे भी इजीली प्लांट प्रोपोगेट कर सकते हैं। और रही बात इनके लिए फर्टिलाइज़र वगैरह और pesticide यूज़ करने की, तो उसके लिए भी आजकल सब कुछ ऑर्गेनिक Homemade ही बन जाता है फ्रेंड्स। आपके किचन से निकलने वाले जो छिलके होते हैं फ्रूट्स के, वेजिटेबल्स के, उनसे आप इजीली फर्टिलाइज़र बना सकते हैं। और आपके घर में ही कितनी सारी चीज़ें होती हैं, जैसे लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्टिसाइड बना सकते हैं और भी काफ़ी सारे पेस्टिसाइड आप अपनी किचन की ही चीज़ों से बना सकते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है कि Gardening बहुत महंगा शौक़ है, बस आपका मन होना चाहिए फ्रेंड्स। और जैसा कि सब लोग जानते हैं फ्रेंड्स, आजकल कोरोना बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, तो हमें नेचर के जितना हो सके करीब रहना चाहिए फ्रेंड्स। नेचुरल चीज़ें नेचुरल ही होती हैं, जब हमारा एनवायरनमेंट सेफ़ रहता है तभी हम लोग भी सेफ़ रहते हैं। तो हमें अपने एनवायरनमेंट को हेल्दी और सेफ़ रखना है, उसके लिए फ्रेंड्स हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाने होंगे। और मानती हूँ फ्रेंड्स कि जब हम बड़ी बिग सिटीज़ में रहते हैं, जैसे मैं भी दिल्ली में रहती हूँ, तो हम ज़्यादा बड़े बड़े Plants नहीं लगा सकते। बट अगर आपके पास थोड़ी सी भी बालकनी या टेरेस पर जगह है तो आपको कुछ Plants ज़रूर लगाने चाहिए। और अगर आपके पास बिल्कुल भी जगह नहीं है तो आप अपने घर के अंदर ही कुछ इंडोर Plants लगा सकते हैं, वो भी परमानेंट होते हैं फ्रेंड्स और ऑक्सीजन गिविंग Plants होते हैं। तो हमें थोड़े बहुत Plants अपने घर में हमेशा लगा कर रखने चाहिए फ्रेंड्स, ताकि हम भी नेचर को बचाने में थोड़ा बहुत सहयोग कर सकें। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो में बढ़िया सी जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.